हेलो फ्रेंड्स, क्या आप जानते हैं ब्लैकहोल क्या होता है, जिसे हिंदी में कृष्ण पिंड कहते हैं। कृष्ण का मतलब काला, ऐसा पिंड जो काले रंग का है। नहीं जानते हैं तो वीडियो पर बने रहिए। तो आज की वीडियो हम जानेंगे कि ब्लैकहोल क्या होता है और इसका निर्माण कैसे होता है। तो ब्लैकहोल अंतरिक्ष में एक ऐसी जगह है या एक ऐसी वस्तु है जो सभी वस्तुओं को अपनी ओर खींचती है। अब आपके दिमाग में प्रश्न उठा होगा कि सभी वस्तुओं को अपनी ओर खींचती है? हाँ, क्योंकि ब्लैकहोल के अंदर इतना गुरुत्वाकर्षण बल होता है कि वह सभी वस्तुओं को अपनी ओर खींच लेती है। यहाँ तक कि यदि प्रकाश उसके रास्ते में आ जाए तो उस प्रकाश को भी वह खींच लेती है। गुरुत्वाकर्षण बल इतना प्रबल होता है ब्लैकहोल के अंदर कि वह सभी वस्तुओं को खींच लेती है। अगर प्रकाश एक बार उसके अंदर इंटर करेगा, ठीक है, तो वह प्रकाश को अपने अंदर सोख लेगा, उसको इस तरह से एब्जॉर्ब करेगा कि वह बाहर निकल नहीं पाएगा। तो प्रकाश के बारे में आप जानते होंगे, प्रकाश को अलग-अलग वैज्ञानिकों ने अलग-अलग तरीके से डिफाइन किया था। तो कुछ लोगों ने इसको कण के रूप में माना, कण मतलब पार्टिकल्स, और कुछ लोग इसको वेव्स के रूप में माने। तो अब आपको पता होगा कि कोई भी कण है तो उसका अपना द्रव्यमान होता है। ब्लैकहोल के अंदर जैसे ही प्रकाश प्रवेश करता है, वो ब्लैकहोल उसको अपनी ओर खींच लेता है। अब आपके माइंड में ये क्वेश्चन बन रहा होगा कि ब्लैकहोल बनते कैसे हैं। ये प्रश्न आपके दिमाग में उठ रहा होगा कि ब्लैकहोल बनते कैसे हैं। तो ब्लैकहोल जो होता है यह किसी तारे से ही बनता है। तारे का मतलब स्टार, ये किसी स्टार से ही बनता है। जब कोई स्टार नष्ट होता है, मतलब कि खत्म होता है, तो वह अपने समस्त द्रव्यमान को एक जगह पर इकट्ठा करता है। मतलब बहुत सारा बड़ा जो स्टार है ये अपने द्रव्यमान को एक छोटे से भाग में संकुचित करता है, जिसको बोलते हैं कंसंट्रेशन। वह तारा अपने द्रव्यमान को इस तरह से कंसंट्रेट कर लेता है कि उसका समस्त द्रव्यमान कुछ ही भागों में संचित हो जाता है, इसे कहेंगे स्टोर हो जाता है, जिसके कारण गुरुत्वाकर्षण बल बहुत अधिक हो जाता है। जैसे ही इस गुरुत्वाकर्षण बल के क्षेत्र में कोई दूसरी वस्तु इंटर करती है तो वह उस वस्तु को अपनी ओर खींच लेता है। गुरुत्वाकर्षण बल इतना प्रबल होता है कि वह प्रकाश को भी खींच लेता है। मैं बार-बार प्रकाश का नाम इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि प्रकाश की ही चाल है इस दुनिया में जो सबसे अधिक है। प्रकाश की चाल से कोई भी अधिक नहीं चल सकता, ठीक है। इसलिए मैं बार-बार बता रहा हूँ कि प्रकाश की चाल, प्रकाश को भी वह अपने अंदर समेट लेता है। देखिए, जब कोई तारा नष्ट होता है तो वह तारा जब नष्ट होता है तो उसमें क्या होगा कि उसके जो अंदर द्रव्यमान होंगे वह धीरे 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 एक बिंदु पर संचित होते हैं। Einstein ने भी बताया था कि ब्लैकहोल किसी तारे के नष्ट होने से ही बनता है। तो आपके दिमाग में प्रश्न बनता हो कि ब्लैकहोल पाए कहाँ जाते हैं? तो ब्लैकहोल हमारे इस ब्रह्मांड में पाए जाते हैं। देखिए, जो भी हमारा सोलर सिस्टम है वह किसी न किसी ब्लैकहोल के चारों तरफ चक्कर लगा रहा है। तो हमारा सूर्य भी ब्लैकहोल के चारों ओर चक्कर लगा रहा है। ये सूर्य के साथ साथ और भी स्टार हैं जो इस ब्लैकहोल के चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं। तो मैं आशा करता हूं कि आपको समझ में आया होगा कि ब्लैकहोल कैसे बनता है। ब्लैकहोल किसी तारे के नष्ट होने से बनता है और उसके कारण गुरुत्वाकर्षण बल इतना अधिक हो जाता है कि वह सभी वस्तुओं को अपनी ओर आकर्षित करता है। तो नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे किसी और इसी तरह के इंटरेस्टिंग टॉपिक पर। तब तक के लिए धन्यवाद।